Pakistan के घर में ऐसी गत होगी मतलब ऐसा तो नहीं है कि किसी को इस बात का भरोसा नहीं था, <laughs> भरोसा तो था, बट मतलब बांग्लादेश से एक मैच हारने के बाद दूसरे मैच में भी ये बिल्कुल हार के मुहाने पे ऐसे खड़े हो जाएंगे कि हाँ चलो भाई ख़त्म करो, घर जाना है, ये किसी ने भी नहीं सोचा था। Pakistan में क्रिकेट लौट कर आया है और लौट कर आने के बाद इस तरह की जब गत हो रही है Pakistan क्रिकेट की, तो ऑब्वियस सी बात है Pakistan क्रिकेट के फैंस के ऊपर मुझे तरस आता है कि यार क्या चल रहा है ये। मतलब आप एक तरीके से देखो तो कहीं ना कहीं ये फैंस के साथ एक तरह से धोखा है। Pakistan क्रिकेट के अभी टेस्ट मैच की अगर बात करें, जो दूसरा टेस्ट मैच चल रहा है, Litton Das ने लिटरली इनकी ऐसी की तैसी कर दी। एक महत्वपूर्ण पारी कैसे आपकी टीम का मोराल गिरा सकती है, ये Litton Das ने दिखाया। पहले टेस्ट मैच में भी ऐसे ही किया था Litton Das ने, दूसरे में भी वही किया। कृष्ण भक्त हैं Litton Das और देखिए क्या हश्र किया है Pakistan का। दरअसल मैच के बारे में आपको बताऊं तो पहली पारी में Pakistan की जो टीम थी वो दो सौ चौहत्तर, टू सेवेंटी फोर के ऊपर ऑल आउट हो गई थी, जिसमें कि the king mighty Babar Azam ने सिर्फ इकतीस रन बनाए थे। इसके बाद बांग्लादेश काफ़ी स्ट्रगल करी, छब्बीस रन के ऊपर इनके छः विकेट गिर चुके थे। उसके बाद इनने एक शानदार रिकवरी करी। Litton Das के साथ मिलकर, अ, मेहंदी हसन मिराज, इन दोनों ने मिलकर बेहतरीन पार्टनरशिप का नुमाइंदगी पेश करी, डेढ़ सौ से भी ज़्यादा बड़ी पार्टनरशिप करी। Litton Das ने एक सौ अड़तीस रन बनाए, मेहंदी हसन मिराज ने अठहत्तर रन बनाए और दोनों ने बांग्लादेश को एक कमांडिंग पोजीशन में ले जाकर खड़ा कर दिया, जहां Pakistan ने दो सौ चौहत्तर बनाए थे तो छब्बीस रन पर छह विकेट गंवा चुकी बांग्लादेश की टीम ने दो सौ बासठ रन बनाए। All thanks to Litton Das, भाई बेहतरीन, और मज़ा आया उसके बाद। दरअसल इसके बाद हसन महमूद ने निकाले पांच विकेट, नाहिद राणा ने निकाले चार विकेट और Pakistan की सेकंड इनिंग्स को इन लोगों ने ख़त्म कर दिया एक सौ बहत्तर के ऊपर। बमुश्किल ग्यारह बारह रनों की इन लोगों को लीड मिली है। एक सौ पचासी रन चाहिए हैं बांग्लादेश को सेकंड इनिंग्स में जीतने के लिए। एंड मज़े की बात यह है, बिना एक भी विकेट गंवाए चौथे दिन का खेल खत्म होने तक आ, स्टॉप हुआ है बैड लाइट, बैड लाइट से, बट अब इंप्रूवमेंट शायद ही होगा। बांग्लादेश छः ओवरों में बयालीस रन बना, सात ओवरों में बयालीस रन बना चुका है, छः का रन रेट से खेल रहा है। और जाकिर हसन ने तेईस बॉलों में इकतीस रन ठोक दिए हैं। तैंतालीस रन जो है इनके बन चुके हैं, बयालीस, एक भी विकेट नहीं गिरा है। जीतने के लिए चाहिए एक सौ तैंतालीस रन। अगर कल एक सेशन का भी खेल हो गया तो उम्मीद कर सकते हैं कि बांग्लादेश कल इस मैच को जीत सकता है, अनटिल अनलेस बांग्लादेश प्रेशर में आ जाए या फिर Pakistan एक तरफा बॉलिंग कर दे फिलहाल। लेकिन ये जो कंडीशन क्रिएट हुई है इस समय, ये वाकई में ऐसी कंडीशन है जो Pakistan के फैंस बिल्कुल भी देखना नहीं चाहेंगे। दरअसल बांग्लादेश क्रिकेट टीम इन दिनों Pakistan के दौरे पर है और क्या धूम मचा रही है। टीम के star wicketkeeper batsman Litton Das ने दूसरे टेस्ट मैच में पाकिस्तानी बॉलर्स को जमकर धोया यार। ऐसा रिकॉर्ड बनाया जो कि क्रिकेट के एक सौ सैंतालीस इयर्स के इतिहास में पहले कभी हुआ ही नहीं है।
मैं सीरियसली बता रहा हूं आपको। दरअसल बांग्लादेश और Pakistan के बीच में दो टेस्ट मैचों की सीरीज का दूसरा मैच चल रहा है रावलपिंडी में। पहला टेस्ट जीतकर बांग्लादेश ने पहले ही सीरीज को एक जीरो से आगे कर लिया है और बढ़त बना लिया, वो सीरीज हारेंगे नहीं। जबकि दूसरे मैच में भी Pakistan को कड़ी टक्कर दे दी है। मैच में टॉस हारकर पहले बैटिंग करते हुए Pakistan टीम ने 274 बनाए थे। इसके बाद बांग्लादेश टीम ने एक बेहद खराब शुरुआत के बाद 26 रन पर 6 विकेट गंवाए। मुशफिकुर रहीम ते तीन, शाकिब अल हसन दो, जाकिर हसन एक, कप्तान नजमुल हुसैन शांतो चार, मोमिनुल हक एक, शदमाम इस्लाम दस, सभी बुरी तरह फ्लॉप हुए थे। ऐसे में बांग्लादेशी हिंदू cricketer Litton Das सातवें नंबर पर आए और दमदार पारी खेली। उन्होंने मेहंदी हसन मिराज के साथ मिलकर सातवें विकेट के लिए एक सौ पैंसठ रनों की शानदार पार्टनरशिप करी और टीम को संभाला। खुद को भगवान श्री कृष्ण का दास बताने वाले Litton Das ने मैच में 228 रन, 228 बॉलों पर 138 रनों की पारी खेली और बांग्लादेश टीम को एक बेहद मुश्किल स्थिति से निकालकर एक बेहद कमांडिंग पोजीशन में पहुंचाया। अपनी पारी में Litton Das ने चार छक्के तेरह चौके जमाए, जबकि मेहंदी हसन मिराज ने 124 बॉलों पर 78 रनों की पारी खेली, उसमें एक छक्का और 12 चौके शामिल थे। और इसी के कारण बांग्लादेश ने पहली पारी में दो सौ बासठ रन बनाए और Pakistan से 10 रन से पीछे रही। दरअसल Litton Das ने जो ये सेंचुरी मारी, इसके साथ ही टेस्ट क्रिकेट में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड बना। वे पहले बल्लेबाज बन गए जिन्होंने टीम का स्कोर 50 से कम होने के बाद बैटिंग में टॉप 5 के बाद आकर तीन बार शतक लगाया हो। एक सौ सैंतालीस साल के टेस्ट इतिहास में उनके अलावा और कोई बैट्समैन ऐसा नहीं कर पाया। रावलपिंडी टेस्ट में टेस्ट से पहले Litton Das ने 2021 में चटगांव टेस्ट में Pakistan के ही खिलाफ और 2022 के मीरपुर टेस्ट में श्रीलंका के खिलाफ ये काम किया था। चटगांव टेस्ट में जब उन्होंने शतक लगाया तब बांग्लादेश ने उनचास पर चार विकेट गंवा दिए थे, जबकि मीरपुर पर 24 पर बांग्लादेश की आधी टीम सिमट चुकी थी। तब उस पोजीशन पर आकर Litton Das ने सेंचुरी मारी थी। बहुत कम फैंस को ये पता होगा कि स्टार Litton Das भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं। वो अपने आप को कृष्ण भक्त और कृष्ण का सेवक कथा बताते हैं। ये बात उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के बायो में भी लिख रखी है। Litton Das ने अपने इंस्टाग्राम के बायो में लिखा है कि जीवन में कभी हार मत मानना, क्योंकि एक बड़े तूफान के बाद हमेशा इंद्रधनुष आता है। इसके बाद नीचे Litton Das ने श्री कृष्ण का सेवक और जानवरों से प्यार करने वाला लिखा हुआ है। मौजूदा टेस्ट मैच में चौथा दिन का मैंने आपको बताया क्या सूरत हाल है कि एक सौ पचासी रन का पीछा कर रही बांग्लादेश की टीम बयालीस रन बना चुकी है बिना कोई विकेट खोए सात ओवर के खेल में। प्ले चौथे दिन का ख़त्म हुआ है, आ, रेन के कारण रुका है गेम। बांग्लादेश को अब जीतने के लिए 143 रन चाहिए हैं एंड उम्मीद की जा रही है कि ये मैच कल बांग्लादेश अपने नाम कर लेगा। अब आप मुझे बताइए कि आपका क्या कहना है Pakistan टीम की इस परफॉर्मेंस के बारे में और बांग्लादेश टीम की इस अपलिफ्टिंग परफॉर्मेंस के बारे में, क्योंकि आने वाला जो अब दौरा है वो बांग्लादेश के साथ ही करना है इंडिया का, तो मज़ेदार मैच होने की उम्मीद है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपका क्या कहना है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।